एक टाइम ऐसा था जब KTM की ड्यूक सिरीज पूरी इंडिया में ट्रेंड कर रही थी अगर आप Google पर सर्च करते कि इंडिया की मौस्ट ट्रेंडिंग बाइक कौन से है तो आपको KTM की ड्यूक देखने को मिलती बट अभी के टाइम पर बात करें तो इंडिया की मौस्ट ट्रेंडिंग बाइक है यामा की MT-15 आप Google पर भी सर्च कर सकते हो आखिर कैसे यामा MT-15 ने इंडिया में इतनी क्यों ट्रेंड कर रही है और इसने KTM Duke सीरिस को कैसे बीट कर दिया ट्रेंडिंग के मामले में पॉपुलर्टी के मामले में तो पहले इंडिया में यामा की दो ही नेकेड बाइक आती थी पहले थी FZS और दूसरी थी FZ25 FZS 155cc की बाइक थी जो माईलेज बहुत अच्छा देती थी बट पावर की कमी थी वही बात करें FZ25 की तो ये 250cc की थी जो पावर तो बहुत अच्छी थी लेकिन इसकी माईलेज बहुत कम थी अब Yamaha की एक ऐसी naked bike बनानी थी जो अच्छी power और अच्छी mileage निकाल के दे उस time पे Yamaha की R15 बहुत popular थी फिर Yamaha ने R15 का engine और structure को लिया और 2070 model MT-09 के design से inspired होके R15 का engine यूज़ करके MT-15 बनाया गया जो की best performance और अच्छी mileage निकाल के दे रही थी इसने FZ25 और FZS की कमी दूर करने की वज़ा से popular होने लगी थी और इसके eye catching looks की वज़ा से भी और ज्यादा popular हो रही थी 2018 में MT-15 Thailand में launch किया गया धिरे धिरे इसकी popularity की वज़ा से Malaysia, Indonesia जैसे देसों में launch किया गया और वहाँ भी ये बहुत popular होने लगी फिर 2019 में MT-15 को इंडिया में launch किया गया लेकिन इसमें बहुत सारे changes किये गये थे जैसे USD Fox की जगा टेलिसकोपी और 18 इंच अलोई विल की जगा 17 इंच के दिये गये थे ताकि इस बाइक का costly amount कम हो जब 2019 में MT-15 को launch किया गया तब इस बाइक का exorum price रखा गया था 1.36 lakh रुपेश मतलब की 1,36,000 रुपेश इस बाइक में आपको 155 cc का liquid cool 4 stroke engine मिल जाता था जो max power generate करता था 18 bhp की और max torque generate करता था 16 newton meters का इसके अलावा आपको इस बाइक में 6 speed gearbox देखने को मिलता था 10 liter की fuel capacity आपको मिल जाती थी इस बाइक की looks की बात करें तो इस बाइक में font में आपको LED headlight projector day time running LED DRL मिल जाते थे rear में आपको LED tail light मिल जाती थी लेकिन indicator आपको halogen bulb मिल जाते थे इंडिया में भी इस बाइक को बहुत प्यार दिया गया क्यूंकि उस टाइम पे इस बाइक में VVA technology, digital console, side cutter, stand, single channel avias और बहुत सारे features के साथ आती थी उस समय इस category में इतनी power और features के साथ कोई बाइक नहीं आती थी और धीरे-धीरे MT-15 इंडिया में अपनी एक पहचान बनाने लगी और इसके पहचान के साथ साथ इसकी हर साल price भी increase होने लगी तो अभी के टाइम पे बात करें यानि खी 2023 में इस बाइक में आपको मिल जाता है 2023 में इसका प्राइज है 1.96 लाक रूपीज एक सो रूम अब बात करते हैं इस बाइक ने इंडिया में इतनी hype और इतनी trend क्यों कर रही है 70-80% लोगों ने इस बाइक को Instagram Reels में देखा होगा वो भी इस बाइक के Instagram ID पर अकसाय पाल अककू भाई इस बंदे ने Instagram में MT को बहुत famous किया है और इसकी MT को इतना sexy modify किया है कि एक बार इस बाइक को देखोगे तो दुबारा देखने का मन करेगा इस बाइक की font की look ही एसी है कि एक बार को तो लड़की भूल कर इससे प्यार हो जाए अगर आप इतना धूर वीडियो देख लिए हो तो subscribe भी कर देना अगर आपको MT 15 लेना है तो उससे पहले आप ये वाले वीडियो देख लो MT 15 के pros और cons